नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ लीना प्योर रेसिपी से। आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बनाने वाले हैं रेस्टोरेंट स्टाइल मेथी मटर मलाई। तो देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। मैंने यहाँ लिए चार ऑनियन को स्लाइस कर लिए। ये मीडियम साइज़ की चार ऑनियन है। ये है तीन स्लाइस किए हुए मिर्ची, ये सात के लिए लहसुन और थोड़ा सा अदरक। यह है मेथी, इसको मैंने धो के सुखा के कपड़े में अच्छे से पोंछ के एक घंटे के लिए पंखे के नीचे रख दिया था। फिर इसे मैंने माइक्रोवेव कर लिया है डेढ़ मिनट के लिए। फिर ये सूख के इस तरह से हो जाएगी। ये है आधा कप उबले हुए मटर, ये है वन फोर्थ कप दही, नमक स्वाद अनुसार, वन फोर्थ कप काजू को मैंने भिगो के रखा था, इसे हम लोग पेस्ट बना लेंगे। ये है वन फोर्थ कप मलाई, ये है सफ़ेद मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। तो दोस्तों सबसे पहले ऑनियन स्लाइस की हुई मिर्ची और अदरक और लहसुन को हम लोग पानी में थोड़ा सा डाल के बॉईल करेंगे। हमें उतना ही पानी लेना है जिससे ऑनियन ट्रांसलूसेंट हो जाए और पक भी जाए। हमें ज़्यादा पानी नहीं लेना। तो दोस्तों हम लोग पहले प्याज, लहसुन, मिर्च और अदरक को आधा लीटर पानी में पकाएँगे। हमें प्याज को ट्रांसलूसेंट होने तक पकाना है, इसीलिए यहाँ पे मैंने ज़्यादा पानी नहीं लिया। दोस्तों पाँच मिनट हो चुके हैं हमारे प्याज को पकाते हुए। ऑलमोस्ट आप देख सकते हो पानी भी जल चुका है और आप प्याज देखें तो ये हल्की हल्की ट्रांस ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। अब बारी आती है दोस्तों इसकी पेस्ट बनाने की। हम लोग गैस कर देंगे ऑफ और इसे निकाल लेंगे इस तरह से पानी हटाते हुए, थोड़ा थोड़ा पानी है, ज़्यादा नहीं, पानी हटाते हुए हम लोग इसका एक फाइन पेस्ट मिक्सी में तैयार कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग डालेंगे two and half tablespoon oil एक कढ़ाई में। दोस्तों तेल गरम हो चुका है, इसमें हम लोग डालेंगे एक तेज पत्ता। इसका कलर चेंज होते ही हम लोग इसमें डाल देंगे ऑनियन वाली पेस्ट। दोस्तों अब बारी आती है पेस्ट डालने की।
इसे हमें पकाना है थोड़ा सा। ये बॉइल्ड ऑनियन पेस्ट है दोस्तों, इसीलिए इसमें तेल एकदम से नहीं छूटेगा, बस थोड़ी सी शाइनिंग आएगी तब हम लोग इसमें डाल देंगे उबले हुए मटर। दोस्तों हमारी पेस्ट ऑलमोस्ट पक चुकी है, आप देख सकते हो इसमें बहुत सारा पानी जल गया, ये हल्के हल्के शाइनिंग भी आ चुकी है। अब बारी आती है दोस्तों इसमें उबले हुए मटर डालने की। इसे भी हम लोग थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। और डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। मैंने थोड़ा सा नमक अभी ऐड किया है और थोड़ा बाद में। दोस्तों ये है काजू का पेस्ट जिसे हमने भिगो के मिक्सी में पेस्ट बना लिया था। अब बारी आती है इसे डालने की। इसे भी मिला के हमें एक आध मिनट के लिए पकाना है। दोस्तों रेसिपी बहुत ही आसान है, सिर्फ असेंबलिंग करने में हमें थोड़ा सा वक्त लगता है, फिर ये बहुत जल्दी बन जाता है। एक आध मिनट पकाने के बाद हम लोग डालेंगे वन फोर्थ कप जितना दही। इसे भी हमें मिक्स कर देना है अच्छी तरह से। दही इस रेसिपी को देगी थोड़ी सी खटास और मलाई देगी थोड़ी सी मिठास, इसलिए ये अंत में इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए दोस्तों, ये यूनिक है और बहुत ही टेस्टी। दोस्तों हम लोग डालेंगे वन एथ टीस्पून के आसपास, यानी कि एक चुटकी भर सफ़ेद मिर्च का पाउडर। आप इसकी जगह काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा गरम मसाला, ये भी वन एट टीस्पून के आसपास ही होगा, या आप चुटकी भर बोल सकते हो। ये ऑलमोस्ट हो चुका है। हम लोग इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसे भी मिला देना है। अब ये जो हमने मेथी को माइक्रोवेव में सुखा लिया था, अब हम लोग इसे डालेंगे। हल्का सा हाथ में दबा के फिर इसे पूरा पाउडर नहीं करना। अगर आप फ्रेश मेथी यूज़ करते हो दोस्तों तो उसे आपको धो के काट के फिर एक टेबलस्पून तेल में थोड़ा सा रोस्ट करके फिर निकाल लेना है। उसे अंत में फिर इसी तरह डालना है।
क्योंकि हमने ड्राई मेथी ली है दोस्तों तो हमें वो प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। ये इससे हमारा काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। और विंटर में तो मेथी इसीलिए अवेलेबल होती है और समर में अगर बनाना है तो मैं ये ड्राई लीफ ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ। ये ऑलमोस्ट हो चुका है दोस्तों। अब आती है मलाई डालने की बारी। मलाई मैंने यहाँ पे ली है वन फोर्थ कप, जिसे मैंने चम्मच से चला लिया। आप इसकी जगह अमूल की फ्रेश क्रीम जो आती है वो भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं घर की मलाई डालना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। बस दोस्तों, ये बन चुकी है। हम लोग गैस कर देंगे ऑफ और करेंगे इसे सर्व। तो दोस्तों, आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।